मैं शुरुआत यहां से करना चाहता हूँ, इस बार माना जा रहा था कि BJP बेंगॉल में पिछली बार का परफॉर्मेंस बेटर करेगी, लेकिन इस बार आपकी पार्टी ने BJP को जटका दिया बेंगॉल में, कैसे हुआ यह, जो एग्जिट पोल भी नहीं समझ पाए? मेरा यह मानना है कि इस बार 2024 के चुनाव में जो तिनमुल कॉंगरिस का परफॉर्मेंस रहा बंगाल में, उसके पीछे कई कारण है, पहला तो ममता दिदी के जो वेलफेर स्कीम्स हैं, महिलाओं के लिए, युबाओं के लिए, किसानों के लिए, SC, ST, ट्राइबल्स के लिए उसका एक बहुत बड़ा इंपक्ट रहा है, और दूसरी बात यह है, कि मैं यह मानती हूँ, कि इस देश में, अगर मास लीडर्स को गिना जाए, तो ममता दिदी का जो मास सपोर्ट है, वो बहुत, मैंने देखा है, लोग समझ नहीं पाते, what is the extent of that, पर अगर उसको कोई कर इस देखे, उनकी पॉपुलारिटी बेंगॉल से बाहर भी है, उस पे हम बाद में आएंगे, और मैं आपको बताओंगी क्यों, पर यह है कि उनका मास पॉपुलारिटी और उनका संगठन, जिस तरह से मजबूती से वो संगठन को चलाते है, वो ममता दिदी की ताकत है, प पर, कितना 40% वोट तक वहां पहुँच गई है, विधान सभाज चलिए मान लिया, आपने उनको बुरी तरह हराया, पर लोकसभा में अभी भी सबसे बड़ी ताकत वही है, कैसे हो गया यह? लोक तंत्र में, जो सत्ता में रहता है, वो यह जानता है कि कोई ना कोई तो opposition में रहेगा उनके खिलाब, primary opposition जिसको कहते हैं, अब वो BJP है या ABCD है, you have to accept, देखिए लोक तंत्र में अब कॉंग्रेस और लेफ्ट को आप गिनते नहीं है बंगॉल में? आप वोट शेट देख लीजिए, अब मैं क्या बूलू, पर मैं यही पोल रही हूँ, उसलिए हम लोक तंत्र में opposition को चाते हैं, हम उससे क्यों डरेंगे, that is the rule of democracy. पर ये भी तो fact है ना, बेंगॉल में आपने हरा दिया, महराष्ट में चली हरा दिया, यूपी में अखिलेश जी ने हरा दिया, राजस्थान में भी कॉंग्रेस ने कुछ सीटे कम कर दिया, पर बाकी जगह नहीं हरा पाए, बीजेपी जीती, 240 पे लाए आप, पर NDA की अलग है, कट्टू साइज हो गया है, बिलकुल कट्टू साइज हो गया है और सबसे बड़ी मुह की जहां बीजेपी ने खाई है जो उन्होंने 400 पार का नारा लगाया था, वो बिलकुल बूमरांग हो गया उनके उपर, लोगोने सोचा की समवीधान मदल देंगे